नमस्कार आपसे रूबरू होने का ये मेरा 44 साल है 27 नुवंबर सन 1974 को मैंने पहला टेलेविजन प्रोग्राम किया था बहुत छोटी उम्रती उस वक्त मेरी 44 सालों में मैंने कभी नहीं देखा था बलकि 40 सालों में कहूंगा मैंने कभी नहीं देखा था कि किसी रेडियो प्रोग्राम का लाइव टेलेकास्ट टेलेविजन पर हो पिछले चार साल से देख रहा हूं चार सारे चार साल से प्रधान सेवक का कारिक्रम मन की बात रेडियो कारिक्रम है लेकिन हमारे तमाहम टेलेविशन चैनल उसका लाइव टेलेकास्ट करते हैं एक फोटो लगा के और फिर रेडियो पर जो बोला जा रहा है उसका लाइव टेलेकास्ट करते हैं प्रधान सेवर कि किसी भी रेली का पुलिटिकल रेली का लाइव टेलेकास्ट करते हैं सारे चैनल करते हैं आपको याद है अन्ना हजारे कुछ सुना हुआ नाम लगता है अन्ना हजारे याद कीजिए कुछ साल पहले इन्होंने एक बहुत बड़ा अंशन किया था राम लिला आपको याद है योगा टीचर रामदेव सेठ बन रहे थे यह नून टेल वगारा बेशने से पहले तो उन्होंने भी एक रैली करी थी रामलेला मैदान में जहां रात को सलवार कमीश पहन कर उनको भागना पड़ा था महां से उसका भी टेलेकास 24 घंटे का हमारे तमाम किसी न्यूस चैनल पे कोई चरचा नहीं कोई जिक्र नहीं सिवाए एक चैनल के जिसने नीचे स्क्रॉल दे रख़ा था और यह आज का जो रैली थी यह किसान मसदूर संखर्ष रैली थी क्योंकि इसमें किसान हैं मसदूर कोई रैंबो नहीं था एन्ना हजारे जैसा या रामदेव जैसा या प्रधान सेवक जैसा कोई सूपरमैन नहीं था इसलिए इस रैली को दरकिनार कर दिया गया और वैसे भी किसान मज़़ूर की कौन सुनता है और उनकी बात करें भी क्यों दिया नौट श्रैसे सेक्सी एनाफ बहराल 23 राजों से लोग आए इसको सेंटर Chester of Indian Trade Union ने और ऑल इंडिया किसान सभा एक almost ने और ईर्लिए एगरी कुलासर विकर्स यूनियन ने इसका आयोजन किया था इसको ओगनाईज किया था ये लोग राम लीला मैदान में रुखे उसी राम लीला मैदान में जहां अन्ना हजारे जहां राम देव अगरा की रैलियां हुई थी वहां से रैली शुरू हुई और पांच हजार लोग तो सिर्फ नासिक से ही एक ट्रेन में एक रेल गाड़ी में ये वो लोग थे जिनने भी मुंबई में बहुत बड़ी तादाद में रेली निकाली थी और लोगों को परिशानी नहूं इसलिए रात को ही ये पहुँच गे थे जहां प्रदर्शन करना था और मुंबई के नागरिकों ने भी इनका नाच्टे में पोहा और गुर्दवारों से पानी की बोतले और तमाम लंगर वगरा के अंतजाम में हुआ था बहुत ही डिसिप्लिन बहुत ही संगटित तरीके से रेलिया थी यह उन गुंडों के इकट नहीं है जो बीजिस परचिस परचिस लोग डंडा लेकर मॉब लिं पर रोज कमाता है और जो हमने मार्श निकाला था मुंबई में बहुत बड़ा एक मूर्चा निकाला था हमें प्रॉमिस किया गया था वाइदा किया गया था कि हमें जमीन दी जाएगी वो कहां पर है 71 साल के परशु राम का ये कहना है जिनोंने 700 रुपे खर्च किये ट्रेंड की टिकेट के लिए जो तीन महेने में इनकी इतनी कमाई होती होगी एक ग्रूप पालकार्ड केरल से मोटर साइकल्स पर आया है एक और ग्रूप मनिपूर से आया वहां की पुलिस उनको धमकाया कि मत जाओ बावजूद इसके वो लोग मनिपूर से आये हैं तो कुल 23 राजियों के लोग एक लाग से ज्यादा लोग दिल्ली में कठे हुए पार्लिमेंट स्टीट पर गए राम लिला मैदान से लेकिन कहीं कोई कवरेज नहीं इनकी मांग क्या है इनकी मांग है कि एक तो महंगाई कम की जाए दूसरा जो पब्लिक डिस्टिबूशन सिस्टम होता है जिसके जरीए राशन वगएरा लोगों तक पहुंचता है जिससे सरकारी हिंदी में सारवजनिक वितरन प्रनाली बोलते है उसको सब जगा पर लागू किया जाए और फॉरवर्ट ट्रेडिंग जो होती है कि अगले दस साल में इस चीज़ की कीमत क्या हो जगती है तो अभी से उसकी डील करके रख लो वो जो बुनियादी जरूरत की चीज़ें जैसे डाले वगर हैं उनमें बैन की जाए फिर कारगर कदम ऐसे उठाए जाएं कि एक ऐसी नौकरी ऐसा कारोबार ऐसा रोज़गार लोगों को मिले जिसमें उनकी इज़द काईम रहे और 18,000 रुपे कम से कम minimum wages जिसे नियून तम मजदूरी कहते हैं मतलब कम से कम 18,000 इससे कम ना हो वेतन जो है तंखवा जो है कम से कम minimum जो है वो 18,000 रुपे हो और उसके अलावा स्वामी नाथन कमिटी ने जो रिपोर्ट दी थी MSP की minimum support price किसानों को उसे लागू किया जाए सरकार ने क्या किया है कि A2 formula के अंतरगत MSP लागू किया है A2 में बुनियादी चीजों की जो कीमत होती है जैसे खाद है, बीज है, पानी है, लेबर है उसका खर्चा, उसका 50% MSP minimum support price देने का फैसला किया था कि ये लोग चाहते हैं कि C2 formula लगाया जाए, कि जो घर के लोग जो काम करते हैं, मेनत करते हैं, खेतों की जमीन पर, उनकी भी मज़दूरी लगाया जाए उसकी market cost जो है, market की जो कीमत है किराय की, उसको भी इसमें शामिल किया जाए और MSP कमिटी ने यही recommend किया था, यही सलाह दी थी और जितने भी गरीब गुर्बा किसान हैं जिनके सरों पर कर्जों का भूज है, उसे एक माफ किया जाए फिर बड़े उद्योक पतीओं के कर्जे, हजारों करोड़ रोपयों के कर्जे, माफ किये जा सकते हैं, तो इनके क्यूं नहीं कर सकते हैं, यह तो बिचारे बहुत बड़ी तादाद में खुदकुशी भी कर रहे हैं, लेकिन क्योंकि हमारी दुनिया सिर्फ टेलिविजन खेदों में काम करने वाले मजदूरों के लिए कानून बनाया जाए फिर यह कहा है कि मन्रेगा जो है वो सारे गाओं के गाओं के तमाम इलाकों में उसको लागू किया जाए उसके लावा फूड सिक्यूरिटी हो कम से कम हेल्थ, एजुकेशन, हाउजिंग, सब के लिए हो ये बुनियादी जरूरियात हैं ये तो कम से कम सरकार महया करवाए उसके बाद यूनिवर्सल सोशल सिक्यूरिटी हो कि सरकार की तरफ से एक ऐसा नेट, ऐसा जाल हो सिक्यूरिटी का की भूकों बनने की नौबत ना आए आत्महत्या करने की नौबत ना आए हस्पतालों के बाहर, फुट पाथों पर लोग पढ़े रहते हैं हमारे हाँ कभी दिल्ली में आकर देखिए या किसी भी राजी की राजधानी के बड़े हस्पताल के सामने जाकर देखिए वो ऐसी स्थिती ना हो, सरकार कम से कम इतना तो कर सकती है और ये जो कॉंट्रेक्ट पर मजदूर रखने का चलन शुरू हुआ है इससे नौकरियां जा रही है कॉंट्रेक्ट माने जो मालिक होता है वो हायर फायर कर सकता है जब चाहे आपको रख ले जब चाहे आपको निकाल दे और जबरदस्ती जमीने ना ली जाएं उद्योग पतियों के लिए जैसा कि हो रहा है बहुत सारे इलागों में अगर कोई कुद्रत का कहर होता है कोई ऐसी आपदा आती है जो कुद्रत की तरफ से आई है तो उसका जो राहत और फिर रिहबिलिटेशन है उसकी कारगर उसका इंप्लिमेंटेशन उसको जल्दी से जल्दी किया जाए बाकि और भी कविसरे सरोकार रहे हैं इनके लेकिन मुझे बड़ी हैरानी है कि कहीं मीडिया में कोई कवरेज नहीं मुझे याद है कि ये लोग इतने संगठित हैं और मुझे वो याद है मैंने पढ़ा था किसी जमाने में नहीं मुझे याद है जब एंटी हिंदी एजिटेशन चल रहे थे या उससे पहले हमें लाठियां उसका उठाली होती तो क्या होता इसलिए इस रैली को चेतावनी माना जाए ये चेतावनी देने आये हैं ये लोग संगठित होकर अनुशासित होकर बहुत जोर शोर से क्लीन गंगा प्रोजेक्ट की शुरुवात हुई थी राजीव गांदी के वकपर और एक अथॉरिटी पूरी बनाए गई थी और करोर रुपय उसमें लगा दिया गया जोंक दिया गया कुछ नहीं हुआ राम नाम पर राजनीती करने वाले गंगा की राजनीती भी करने पहुँच गे बनारस लेकिन राम की गंगा मैली ही रही हाला कि गंगा का बहुत बहुत गहरा तालुक है हमारी सब्विता से संस्कृति से सदियों से हमारी चेतना का हिसा है गंगा अब गंगा की सफाई का जो वायदा था चुनाव का उसमें उमा भारती पहली मंत्री थी उनके काम से खुश नहीं रहे प्रधान से वक्त उन्होंने ये काम जिम्मा दिया नितिन गड़करी को जिनके बारे में एक इंप्रेशन है कि वो एक कारगर मंत्री है काविल मंत्री है काम करते है नितिन गड़करी ने कहा और मैं उस मीटिंग में शामिल था डॉक्टरों की एक मीटिंग थी मैं भी इन्वाइटेट था उसमें वहाँ पर भी कहा उसके लावा इंडिन मर्चंट्स चेंबर्स ऑफ कॉमर्स और इंड़करी उसमें इंडिन गड़करी ने कहा कि सतर फीसद गंगा की सफाई हो चुकी होगी मार्श दोजार उननेस तक हिसाब लगाए कितना महीने रह गए हैं सितंबर का महीना तो चल रहा है तो साथ महीने के अंदर-अंदर सतर परसंट गंगा जो है कंगोतरी से लेकर जो गोंगोखे वहां से लेकर कलकत्ता तक इसकी सतर परसंट सफाई हो चुकी होगी ये एक फिर ऐसा वाइदा लगता है जो दे दिया गया है मतलब बहराल नितिन गटकरी का ये कहना है कि सतर परसंट गंगा के सफाई हो जाएगी मार्च दोजार उननिस तक और दोजार बीस तक गंगा पूरी तरह से साफ हो जाएगी वी विशियो अल दे बेस्ट रेली दिल से हम कह रहे हैं कुल मिलाकर दोसो एकेस प्रोजेक्च्चs हैं नमामी गंगे प्रोगैम के तहट आते हैं जिन पर 228 करोर खर्च होने हैं और वो ये गटकरी साब कहना है मुकम्मिल होने जा रहे हैं मुकमिल होने ही वाले हैं नमामी गंगे जो है वो सिर्फ गंगा की सफाई नहीं है बलकि गंगा का जो वेस्ट है जो सफाई होईगी उससे भी पैसा कमाने की फिलासोफी इसके पीछे है अब यह ड्राफ्ट बिलेक बनाया है मिनिस्ट्री ने जिसको इनिन एक्स्प्रेस ने आज चापा है शामदाल यादव की रिपोर्ट है ड्राफ्ट बिल मिनिस्ट्री अवाटर रिसोर्स रिवर डेल्पेंट गंगा रिजुमिनेशन उन्होंने मुख्तलिफ जो स्टेक होल् इस बिल में नैशनल गंगा काउंसल बनाने की तजवीज की गई है और नैशनल गंगा रिजुमिनेशन अथोरिटी बनाने की एक तजवीज बेश की गई है जो 15-25 किलिमेटर की पूरी गंगा है उस पर लागू होगा साथ ही में इस ड्राफ्ट बिल में गंगा प्रोटेक्शन कोर एक ऐसी पुलिस फोर्स आर्म्ड फोर्स सश्यस्त्रबल बनाया जाएगा जिसे केन सरकार मेंटेन करेगी और यह जो गंगा प्रोटेक्शन कोर है यह क्रिमिनल प्रोसीजर के तहट काम करेगी अगर इस पुलिस फोर्स के किसी भी सदस्ट को लगता है कि कोई किसी शक्स ने ऐसा काम किया है जो गंगा को गंदा कर रहा है तो उसको गिर्फतार किया जा सकता है और पुलिस स्टेशन ले जा जा सकता है इसके पास ऐसी पावर होंगी और इसमें जो प्रावधान हैं बिल में वो यह है कि बतलब दो साल की सजा और दोलाक का जुर्माना या तो एक या दोनों दोनों भी हो सकते हैं उसके लावा constructional permanence एक है commercial fishing और aquaculture activities in the Ganga and any of its tributaries shall be punishable with imprisonment for two years or a fine of two lakhs or both अगर व्यावसाइब तौर पर मस्ली पकड़ने की गतिविधी यहां पर की गई गंगा के किनारे या गंगा की जो ट्रिबूटरीज और नहरे हैं उन पर तो उसमें दोलाक रुपे की का का जुर्माना और दोलाक और दो साल की सजा हो सकती है यहां पर अगर किसी प्रकार की किसी भी तरहें की ऐसी गतिविधी देखी की कि बिल्डिगे बनाई जा रही है व्यापार के लिए या रहने के लिए तो उसका जो जुर्माना है वो पचास लाक और सजा दो साल की होगी यह दोनों भी हो सकती है फिर एक और प्रोविजन है इसमें मतलब ऐसा कोई भी इमारत आपने खड़ी की हो चाहे हो फैक्टरी हो मिल हो या कुछ भी हो जिसकी गंदगी गंगा में जाती हो तो उस पे पांच साल की सजा हो सकती है जेल की और उसके अलावा पचास जार रुपे रोज का जुर्माना लग सकता है बहराल अच्छा है यह लेकिन देखना बाकी है कि गटकरी साहब ने नजने क्यों कह दिया कि सन 2019 के मार्च तक 70% गंगा साफ हो जाएगी हम उनको शुब कामना देते हैं कि वो यह काम कर पाएं और 2020 तक पूरी की पूरी गंगा साफ हो जाएगी देखना बाकी है कि क्या ये भी वैसा ही अनाप शन वाइदा निकलता है क्योंकि चुनाफ का साल है या वाकई घटकिज़ा कुछ करके दिखा सकते हैं नमस्कार आप देख रहे थे जनगन मन की बात हमारी आप से एक बार फिर इलतिजा है कि आप यूट्यूब पर जाएं और हमारा जो यूट्यूब चैनल है दे वायर एडिशन आए वो आप तक पहुंच जाए जो आफते में चार दफ़े आता है मंगलवार बुधवार वीरवार और शुक्रबार